Hello friends, Yummy Roma Kitchen.com में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे एक क्यूट सी purse जिसमें मैंने यम्मी सी समोसे की स्टफिंग फिल की है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए एक बर्तन में 200 ग्राम मैदा, आधा छोटी चम्मच अजवाइन, नमक स्वाद अनुसार और 50 ग्राम घी डालकर इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका टाइट डो तैयार कर लेंगे। डो हमारा तैयार हो गया। अब इसको आधा घंटे के लिए ढककर रख देंगे। अब हम स्टफिंग तैयार करेंगे।
इसके लिए एक कढ़ाई में 2 टेबलस्पून ऑयल गर्म करेंगे। अब इसमें 1 छोटी चम्मच जीरा और 1 छोटी चम्मच खड़ी धनिया डालकर इनको थोड़ा भून लेंगे। अब इसमें थोड़े से मूंगफली के दाने डालेंगे और इनको चला लेंगे। अब इसमें बारीक कटी हुई एक हरी मिर्च और थोड़ी सी हरी मटर डालकर इनको हल्का भून लेंगे। अब इसमें आधा छोटी चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च और आधा छोटी चम्मच आमचूर पाउडर डालकर इन सबको अच्छे से मिला लेंगे। अब इसमें थोड़े से स्वीट कॉर्न डालेंगे। इनको डालने से इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। नमक डालेंगे। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालिएगा। अब इसमें 4 मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू डालेंगे, जिनको मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लिया था, और इनको प्रेस करते हुए मिलाएंगे। अब इसमें थोड़ी सी हींग डालेंगे। इसको भी अच्छे से मिला लेंगे, इससे इसका स्वाद और भी अच्छा आ जाता है। अब इसमें थोड़ा सा पनीर मिलाएंगे। अब इसमें कटी हुई हरी धनिया डालकर इसको अच्छे से मिला लेंगे। स्टफिंग हमारी तैयार हो गई है। अब इसको एक बाउल में निकाल लेंगे।
अब हम इतनी बड़ी एक लोई लेंगे और इसको बेल लेंगे। इसको चारों तरफ से बराबर बेलना है। अब हम इसको स्क्वायर शेप में काट लेंगे और इसकी साइड्स को हटा देंगे। अब इसको इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे और चाकू की सहायता से इसके दोनों किनारों को इस तरीके से कट कर देंगे। अब हम इसको इस तरीके से खोलेंगे। अब एक कटोरी में 1 टेबलस्पून मैदा लेंगे और उसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसका एक घोल तैयार कर लेंगे। अब इस घोल को इसके चारों किनारों पर लगाते हुए इनको थोड़ा सा फोल्ड कर लेंगे। अब इसको इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे और इस पर मैदे का घोल लगाते हुए इनकी साइड्स को अच्छे से चिपका देंगे। इनको अच्छे से चिपकाना है। चाकू की सहायता से इसके नीचे के हिस्से में ग्रूव्स बना लेंगे और इसको इस तरीके से खोल लेंगे और इसमें स्टफिंग भरेंगे। स्टफिंग को थोड़ा दबा देंगे।
अब हम छोटी सी लोई लेंगे और उसको बेल लेंगे और उसको रेक्टेंगल शेप में काट लेंगे और इस पर घोल लगाते हुए इसको स्टफिंग के ऊपर चिपका देंगे ताकि फ्राई करते हुए स्टफिंग हमारी बाहर ना निकले। इसको अच्छे से चिपकाएंगे। अब हम इतनी बड़ी एक लोई लेंगे और इसको बेल लेंगे और इसको 4 स्टेप्स में डिवाइड कर लेंगे और इनको इस तरीके से गोल करते हुए लंबा कर लेंगे। हम इनकी सहायता से purse को हैंग करेंगे और उनको इस तरीके से तैयार कर लेंगे। इनको इस तरीके से घुमाते हुए एक रस्सी का आकार दे देंगे। अब हम स्ट्रॉ की सहायता से इसमें दोनों तरफ होल कर लेंगे और इस रस्सी को इस तरीके से डालते हुए मैदे के घोल से चिपका देंगे। इस प्रोसेस को हम इधर भी करेंगे। इनको भी अच्छे से चिपका देंगे। अब हम एक स्ट्रिप लेंगे और उस पर मैदे का घोल लगा लेंगे और उस पर एक मटर का दाना रखते हुए इसको इस तरीके से रोल कर लेंगे और चाकू की सहायता से इसमें छेद कर देंगे। अब हम थोड़ी सी मैदा लेंगे और उस पर मैदे का घोल लगा लेंगे। अब इसके ऊपर मटर के दाने को चिपका देंगे। अब इस पर भी मैदे का घोल लगाकर इसको purse पर अच्छे से चिपका देंगे। ये लीजिए, हमारी क्यूट सी purse तैयार है। इसी तरीके से हम सारी purse को तैयार कर लेंगे। अब हम इनको फ्राई करेंगे। इसके लिए एक कढ़ाई में ऑयल लेंगे और उसको गर्म कर लेंगे। ऑयल हमारा गर्म हो गया है। अब हम purse को इसमें सेकेंगे। गैस की फ्लेम को लो कर लेंगे। इनको खस्ता होने तक सेकेंगे। बीच बीच में इनको पलट लेंगे। purse हमारी सिक गई है। अब हम इनको एक प्लेट में निकाल लेंगे। Thanks for watching.